नमस्कार दोस्तों, फिल्मों के हिट या फ्लॉप होने में जितना योगदान बॉक्स ऑफिस कलेक्शन का होता है उतना ही योगदान फिल्मों के टिकट का भी होता है। जिन फिल्मों के जितने ज़्यादा टिकट बिकते हैं वे फिल्में उतने ही बड़ी हिट या ब्लॉकबस्टर होती हैं, और जिन फिल्मों के बहुत ही कम टिकट बिकते हैं वे फिल्में फ्लॉप या डिजास्टर हो जाती हैं। तो आज हम बात करेंगे साल उन्नीस सौ चौरानवे से साल दो हज़ार तेईस तक के उन टॉप पचास फिल्मों के बारे में जिन्होंने टिकट खिड़की पर सबसे ज़्यादा टिकट बेचने का रिकॉर्ड अपने नाम किया है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। नंबर पचास पर है अजय देवगन की film Golmaal again. Film Golmaal again के कुल एक करोड़ अंठानवे लाख छियालीस हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर उनचास पर है बॉबी देओल की फिल्म बरसात। फिल्म बरसात के कुल एक करोड़ अंठानवे लाख चौवन हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर अड़तालीस पर है शाहरुख खान की फिल्म डर। फिल्म डर के कुल एक करोड़ निन्यानवे लाख दस हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर सैंतालीस पर है अक्षय कुमार की film Rowdy Rathore. Film Rowdy Rathore के दो करोड़ एक लाख टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर छियालीस पर है रणबीर कपूर की फिल्म ए जवानी है दीवानी। फिल्म ए जवानी है दीवानी के कुल दो करोड़ दो लाख चौसठ हजार टिकट बिके थे। उसके बाद हमारे इस लिस्ट में नंबर पैंतालीस पर है शाहरुख खान की फिल्म परदेश। फिल्म परदेश के दो करोड़ चार लाख पचहत्तर हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर चौवालीस पर है salman khan की film Dabangg two. Film Dabangg two के कुल दो करोड़ पांच लाख अट्ठाईस हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर तैंतालीस पर है शाहरुख खान की फिल्म देवदास। फिल्म देवदास के दो करोड़ पांच लाख तिरपन हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर बयालीस पर है अजय देवगन और आमिर खान की फिल्म इश्क। फिल्म इश्क के कुल दो करोड़ नौ लाख टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर इकतालीस पर है संजय कपूर की फिल्म राजा। फिल्म राजा के कुल दो करोड़ तेरह लाख सत्ताईस हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर चालीस पर है अक्षय कुमार और सुनील शेट्टी की फिल्म मोहरा। फिल्म मोहरा के दो करोड़ पंद्रह लाख सात हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर उनचालीस पर है ऋतिक रोशन की film Dhoom two. Film Dhoom two के कुल दो करोड़ पंद्रह लाख संतावन हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर अड़तीस पर है ऋतिक रोशन की film Krrish three. Film Krrish three के कुल दो करोड़ अट्ठारह लाख उन्नीस हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर सैंतीस पर है salman khan की फिल्म बॉडीगार्ड। फिल्म बॉडीगार्ड के कुल दो करोड़ इक्कीस लाख अड़तालीस हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर छत्तीस पर है ऋतिक रोशन और टाइगर श्रॉफ की फिल्म वार। फिल्म वार के कुल दो करोड़ पच्चीस लाख टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर पैंतीस पर है अजय देवगन की film Tanhaji the unsung warrior. Film Tanhaji के कुल दो करोड़ सत्ताईस लाख टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर चौंतीस पर है salman khan की फिल्म प्रेम रतन धन पायो। फिल्म प्रेम रतन धन पायो के कुल दो करोड़ सत्ताईस लाख तिरसठ हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर तैंतीस पर है रणवीर सिंह की फिल्म पद्मावत। फिल्म पद्मावत के कुल दो करोड़ चौंतीस लाख बयालीस हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर बत्तीस पर है आमिर खान की फिल्म गजनी। फिल्म गजनी के कुल दो करोड़ चालीस लाख चौदह हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर इकतीस पर है salman khan की फिल्म किक। फिल्म किक के कुल दो करोड़ इकतालीस लाख बानवे हजार टिकट बिके थे।
उसके बाद नंबर तीस पर है salman khan की फिल्म एक था टाइगर। फिल्म एक था टाइगर के कुल दो करोड़ सैंतालीस लाख उनचालीस हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर उनतीस पर है salman khan की फिल्म दबंग। फिल्म दबंग के कुल दो करोड़ पचास लाख छियासी हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर अट्ठाईस पर है शाहरुख खान की film Chennai express. Film Chennai express के कुल दो करोड़ बावन लाख सत्ताईस हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर सत्ताईस पर है शाहिद कपूर की फिल्म कबीर सिंह। फिल्म कबीर सिंह के कुल दो करोड़ साठ लाख टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर छब्बीस पर है शाहरुख खान की फिल्म मोहब्बतें। फिल्म मोहब्बतें के कुल दो करोड़ सड़सठ लाख तेईस हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर पच्चीस पर है यश की film K G F chapter two. Film K G F chapter two के कुल दो करोड़ उनहत्तर लाख तीस हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर चौबीस पर है रणबीर कपूर की फिल्म संजू। फिल्म संजू के कुल दो करोड़ अस्सी लाख चौसठ हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर तेईस पर है salman khan, सैफ अली खान और मोहनीश बहल की फिल्म हम साथ साथ हैं। फिल्म हम साथ साथ हैं के कुल दो करोड़ पचासी लाख अट्ठारह हजार टिकट बिके थे। उसके बाद सबसे ज्यादा टिकट बेचने में नंबर बाईस पर है शाहरुख खान की फिल्म दिल तो पागल है। फिल्म दिल तो पागल है के कुल दो करोड़ पंचानवे लाख बारह हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर इक्कीस पर है आमिर खान की फिल्म धूम थ्री। फिल्म धूम थ्री के कुल दो करोड़ संतानवे लाख तिरानवे हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर बीस पर है शाहरुख खान और salman khan की फिल्म करण अर्जुन। फिल्म करण अर्जुन के कुल दो करोड़ निन्यानवे लाख तेरह हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर उन्नीस पर है रणबीर कपूर की फिल्म एनिमल। फिल्म एनिमल के कुल तीन करोड़ टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर अट्ठारह पर है ऋतिक रोशन की फिल्म कहो ना प्यार है। फिल्म कहो ना प्यार है के कुल तीन करोड़ छह लाख तिरसठ हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर सत्रह पर है salman khan की फिल्म टाइगर जिंदा है। फिल्म टाइगर जिंदा है के कुल तीन करोड़ आठ लाख नवासी हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर सोलह पर है शाहरुख खान की फिल्म कभी खुशी कभी गम। फिल्म कभी खुशी कभी गम के तीन करोड़ ग्यारह लाख तिहत्तर हजार टिकट बिके थे। उसके बाद सबसे ज्यादा टिकट बेचने में नंबर पंद्रह पर है आमिर खान की film three idiots. Film three idiots के कुल तीन करोड़ सत्रह लाख पचासी हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर चौदह पर है salman khan की फिल्म सुल्तान। फिल्म सुल्तान के कुल तीन करोड़ बीस लाख पचासी हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर तेरह पर है शाहरुख खान की फिल्म पठान। फिल्म पठान के कुल तीन करोड़ उनचास लाख टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर बारह पर है आमिर खान की फिल्म पीके। फिल्म पीके के कुल तीन करोड़ पचास लाख इकसठ हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर ग्यारह पर है salman khan की फिल्म बजरंगी भाईजान। फिल्म बजरंगी भाईजान के कुल तीन करोड़ चौवन लाख सत्रह हजार टिकट बिके थे। उसके बाद सबसे ज्यादा टिकट बेचने में नंबर दस पर है शाहरुख खान की फिल्म कुछ कुछ होता है। फिल्म कुछ कुछ होता है के कुल तीन करोड़ छप्पन लाख साठ हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर नौ पर है आमिर खान की फिल्म दंगल। फिल्म दंगल के कुल तीन करोड़ सत्तर लाख टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर आठ पर है सनी देओल की फिल्म बॉर्डर। फिल्म बॉर्डर के कुल तीन करोड़ सत्तर लाख अस्सी हजार टिकट बिके थे।
उसके बाद नंबर सात पर है शाहरुख खान की फिल्म जवान। फिल्म जवान के कुल तीन करोड़ बानवे लाख टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर छह पर है सनी देओल की film Gadar two. Film Gadar two के कुल चार करोड़ टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर पांच पर है आमिर खान की फिल्म राजा हिंदुस्तानी। फिल्म राजा हिंदुस्तानी के कुल चार करोड़ नौ लाख पचहत्तर हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर चार पर है शाहरुख खान की फिल्म dilwale dulhania le jayenge. Film dilwale dulhania le jayenge के कुल चार करोड़ उनासी लाख इकहत्तर हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर तीन पर है सनी देओल की फिल्म गदर एक प्रेम कथा। फिल्म गदर एक प्रेम कथा के कुल पांच करोड़ पांच लाख तिहत्तर हजार टिकट बिके थे। उसके बाद नंबर दो पर है प्रभास की film Baahubali two. Film Baahubali two के कुल पांच करोड़ पच्चीस लाख बाईस हजार टिकट बिके थे। उसके बाद सबसे ज्यादा टिकट बेचने में नंबर वन पर है salman khan की फिल्म हम आपके हैं कौन। फिल्म हम आपके हैं कौन के कुल सात करोड़ उनचालीस लाख बासठ हजार टिकट बिके थे, जो साल उन्नीस सौ चौरानवे से साल दो हज़ार तेईस तक रिलीज फिल्मों में सबसे ज्यादा टिकट बेचने का रिकॉर्ड अपने नाम किया है। आप ऐसे ही बॉलीवुड की तमाम जानकारियों के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।